हे क्लैशर्स, कैसे हो आप लोग? होप सब लोग बहुत ही शानदार हो गए यार। अभी Clan Capital स्टार्ट हो चुका है और Clan Capital के अनुसार से क्लैशर्स आज हम लोगों ने अपना जो स्कोर बना रखा है वन ऑफ द सबसे हाईएस्ट, मतलब यार आज तक मैंने 40,000 के ऊपर हिट नहीं किया था, बट फाइनली हम लोग इस बार 45,210 हिट किए। मेरे हिसाब से ये एक मेरे लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। वेल फिलहाल आप लोगों का सबसे हाईएस्ट स्कोर क्या है सभी लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये एक्चुअली हम लोग कैसे कर पाए। आप लोग भी चाहो तो आप लोग भी कर सकते हो। Clan Capital का बेसिक फंडा क्या है जिससे आपको आसान आसान से बेसिस मिलेंगे और सबसे ज्यादा आप वैल्यू निकाल पाओगे। यार देखो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज है ना यही कि आसान बेसिस मिले और वैल्यू आप सबसे ज्यादा निकाल पाओ, ठीक है, जिससे आपका बेस भी जल्दी मैक्स होगा आपके Clan Capital का और आपके अटैक तो स्ट्रांग होंगे ही होंगे धीरे धीरे, ठीक है। तो बेसिक जो हम लोग मतलब ये बहुत सारे लोग करते हैं, बेसिक फंडा यही है क्लासेस कि सिंपली आप लोगों ने अपना रश करना, सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट्स को पहले तो मैक्स आउट कर लेना, ठीक है। Max, max out in sense की जैसे कैपिटल हॉल हम लोगों ने 10 कर दिया, सारे के सारे जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनको सबसे पहले अनलॉक कर देना, ठीक है। गॉब्लिन माइंस की बात करें तो यहाँ पे जो कितना तक जा सकता है, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लेवल 4 तक जा सकता है, तो डिस्ट्रिक्ट लेवल 4 तक हम लोगों ने कर दिया। सारी चीजों को करने के बाद उसका आपको ऑफेंसेस करना है, ठीक है। सारे डिस्ट्रिक्ट्स तक आप पहुंच गए रश करके, उसके बाद ऑफेंसेस करना है। ऑफेंसेस देख लो, ये जितने भी आपके अटैकिंग ट्रुप्स हैं और आपके लाइकवाइज हाउसिंग स्पेस जिससे बढ़ सके, आर्मी कैंप, आर्मी कैंप को मैक्स कर लो, ट्रुप्स के जो आ, यहाँ पे बैरक्स सब है इनको मैक्स आउट कर लो, स्पेल्स जहाँ से अनलॉक होते हैं उनको मैक्स कर सकते हो। हालांकि सिंपल फंडा ये है ढूंढने का, आपको उतना बैरक्स सबका ढूंढना नहीं है, बस यहाँ पे फाइंड पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको आ जाएंगे, ठीक है गाइज। तो फिलहाल लाइटनिंग स्पेल यहाँ पे 5 हम लोग का मैक्स है, ओके। तो हम लोग को यही करना रहता है, ठीक है। अभी आप देखोगे तो भाई एकदम कितना ही लेवल है, कैनन लेवल 2 का है, क्रशर्स लेवल 2 का है, लेकिन सारे ऑफेंसेस देखो हम लोग के सारे के सारे ऑफेंसेस मैक्स है। तो इससे आप बहुत जल्दी मैक्स आउट हो गए। जो ओपोनेंट आएंगे, सबसे बड़ा चीज़ इसमें ये है ना कि जो ओपोनेंट आएंगे वो काफ़ी आसान आसान भी आएंगे स्टार्टिंग में, ठीक है। और आपके ऑफेंस पूरे मैक्स होते हैं तो आप उनको ईजिली टेक डाउन कर सकते हो। लाइकवाइज मैं अपने कुछ अटैक्स को भी आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से हम लोगों ने अटैक परफॉर्म किया था। सबसे पहला रिप्लाई 1 में आप लोगों को दिखाता हूँ, ये अटैक हम लोगों ने किया था ड्रैगन क्लिप पे, ठीक है। ये कुछ इस तरह का बेसिस है जहां पे हम लोगों ने वन शॉट डिस्ट्रिक्ट लिया था। ये थोड़ा सा ट्रिकी होता है, अगर आप इस ढंग से अटैक को परफॉर्म करोगे ना तो एक बहुत ही बेटर वे में आप वन शॉट 3 स्टार कर सकते हो ड्रैगन क्लिप को। हम लोगों ने शॉर्ट भी डाला है, उसे भी आप लोग चेक कर सकते हो। आज हम लोगों ने 2 ड्रैगन क्लिप बेसिस को वन शॉट किया है, ओके।
फिलहाल देखो ड्रैगन को सबसे पहले डाइवर्ट कर दो, पहला ड्रैगन इधर आ जाएगा इस तरह से, तो आपके जितने भी मास माइनर एक साथ रिलीज करोगे तो सब एक पार्टिकुलर यूनिक डायरेक्शन में मूव करेगा। यहाँ पे जस्ट लाइक देखो, और जो फ्रीज स्पेल हम लोगों ने ड्रॉप किया ना, ये फ्रीज स्पेल का सबसे बेस्ट फायदा हम लोग को ये मिलता है गाइस कि जो सुपर ड्रैगन है वो भी फ्रीज हो जाते हैं भाई। मतलब ये अटैक होता है ज़्यादा कुछ खास कर नहीं पाते। जस्ट लाइक आप यहाँ पे देखना बहुत स्लो स्लो अटैक करेगा, तब तक अपना जो माइनर है ना वो अपना काम करके निकल जाता है। ओके, यहाँ पे हम लोगों ने एक हीलिंग स्पेल का भी रखा था अपने साथ एंड 32% का अच्छा खासा डिस्ट्रक्शन देख सकते हो हम लोग को आ चुका है। ये एक लेजेंडरी ट्रिक है जिससे आप यहाँ पे इस डिस्ट्रिक्ट को वन शॉट कर सकते हो। 41% की यहाँ पे डिस्ट्रक्शन हो चुकी है, 42% के डिस्ट्रक्शन एंड uh, जो ड्रैगन है भाई वो इधर उधर देखते रहते हैं, माइनर नीचे जाता है और कहीं और से निकलता है, बिल्डिंग तुरंत डिस्ट्रॉय करता है अगर पैच में रहता है तो, और तब तक ड्रैगन ट्रैवल ही करते रह जाता है। जस्ट लाइक आप यहाँ पे देख रहे हो, यही पूरा का पूरा फंडा था यहाँ पे और इसमें कुछ नहीं था यार। यहाँ पे बस एक चीज़ और है ना इसमें लाइक कि आपको लाइटनिंग बेस्ट जगह गिराना होगा, ठीक है। जस्ट लाइक अभी हम लोगों ने लाइटनिंग यहाँ पे ड्रॉप किया जिससे जो ड्रैगन है उसको थोड़ा सा फ्रीज कर लिया जाए, ओके, ताकि अपर का जो एरिया ना वो भी क्लियर हो जाए, नीचे का एरिया जस्ट लाइक आप देख रहे हो क्लियर भी होता जा रहा है। ओके, तो ये बेस्ट ऑफ बेस्ट रहता है। यहाँ पे काफ़ी सारे माइनर नीचे आ चुके हैं, अपर डायरेक्शन भी काफ़ी अच्छा खासा उड़ गया है। तो अभी ये जो अपने माइनर है ना सीधे उसी डायरेक्शन में मूव करेंगे। ये ड्रैगन अब कुछ नहीं कर सकते भाई, इनको ट्रैवल वहाँ तक करके जाने में हालत ख़राब हो जाएगा। यानी तो आपके पास एक बारबेरियन बचा रहता है, बारबेरियन को यहाँ पे ड्रॉप कर दो गाइस, सारे के सारे ड्रैगन इस तरफ आएंगे और आपके माइनर्स उस तरफ जा करके सारे बेसेस को क्लियर कर देंगे। ओके, लाइक मैं यहाँ पे आपको ड्रॉप करके दिखाता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे बारबेरियंस को ड्रॉप किया, अभी देखो सारे ड्रैगन ये बारबेरियन के पास आएंगे और हम लोग के माइनर जो है ना वो सेफली वहाँ तक पहुँच जाएंगे। ऐसा तब होगा जब आप यहाँ पे सुपर ड्रैगन के जो हट है ना उसको डिस्ट्रॉय कर दोगे। हट को डिस्ट्रॉय नहीं करोगे तो फिर तो ये नहीं होगा गाइस। ओके, तो बस यही करना है और ये आप वन शॉट डिस्ट्रिक्ट उड़ा दोगे, बहुत ईजी होता है, बस ट्रैप में फंसाना है अपोजिट ड्रैगन को। ओके, तो ये हम लोग का तो हो गया गाइज। और यहीं पे मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ, यहाँ पे जो हम लोगों ने फिर नंबर ऑफ अटैक्स किए गाइज, जस्ट लाइक मैं आपको लास्ट अटैक दिखाता हूँ, नंबर सिक्स अटैक। ये देखो ये किस तरह का बेस है, ये बेस में कुछ नहीं है भाई, मतलब मुझे लगता है लेवल वन टू के बिल्डिंग्स होंगे, ये मैं उतना रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहा हूँ, ज़्यादा लेवल्स के नहीं है यार, इजी इजी टाइप के बेसेस मिलते हैं अगर आप इस तरह से अगर आप आ, जाते हो तो, ठीक है। और यहाँ पे हम लोगों ने अपना बेस्ट परफॉर्म करने का सोचा था कि भाई एक शॉट में इस डिस्ट्रिक्ट्स को भी उड़ा देंगे, लेकिन जब बिल्डिंग्स बहुत डिफरेंट डिफरेंट जगह रहती है ना तो आपको बहुत सारा प्लानिंग करके चलना होता है। हम लोग का एक दो प्लानिंग से कुछ काम नहीं होता है। यहाँ पे सबसे बड़ा दिक्कत ये हो गया कि भाई जो टाइम है वो पूरा का पूरा हंट हो जाता है। सबसे बड़ा दिक्कत यहाँ पे टाइम हंट में आता है। ओके, बाकी चीज़ें तो आप वैसे भी ईजिली मेंटेन कर लोगे, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। ट्वेंटी नाइन परसेंट का डिस्ट्रक्शन हो गया था, हम लोग के पास दो बारबेरियंस और बचे थे। मैंने सोचा कि यहाँ पे कैनन को डिस्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो कैनन के रेंज में आते के साथ ही हम लोग ने बारबेरियंस को ड्रॉप कर दिया था। एक और बारबेरियन हम लोग को बचा था, उसे भी हम लोगों ने ड्रॉप कर दिया ताकि डिस्ट्रक्टेड रहेगा। एंड वही चीज़ हम लोग यहाँ पे फ़ायदा देखने को मिला। स्टार्टिंग का पूरा का पूरा बेस इन्होंने उड़ा दिया माइनर्स ने। एंड अभी जो सबसे थोड़ा गड़बड़ वाला चीज़ ये हो गया ना कि यार हम लोग का जो माइनर है वो थोड़े डिफरेंट डायरेक्शन में डाइवर्ट कर गया था। तो इस केस में अब हम लोग को हीलिंग स्पेल कहाँ पे यूज़ करें भाई, पूरा का पूरा हील भी करवाना है उन लोगों को। हम लोग के पास एक हीलिंग स्पेल बचा हुआ था, तो वो फाइनली हम लोगों ने यहाँ पे यूज़ कर दिया, जिससे जितना हील हो पाता हो गया गाइस, लेकिन सारे के सारे माइनर्स को फ़ायदा नहीं हुआ हीलिंग स्पेल का। इस चीज़ का थोड़ा सा अफसोस रह गया था, बट it's okay. हम लोगों ने वैल्यू यहाँ पे देख सकते हो कितना खास तौर पे कितना अच्छा निकाल रखा है। सिक्सटी एट परसेंट की डिस्ट्रक्शन हो चुकी है एंड सिक्सटी नाइन परसेंट की डिस्ट्रक्शन हो चुकी है, और मतलब ये पूरा का पूरा एरिया इन्होंने क्लियर कर दिया यार। ओके देख सकते हो बहुत ही ईजिली इन्होंने क्लियर कर दिया, और, और भी बड़ा वैल्यू मिल सकता था, बट हम लोगों का माइनर ऊपर नहीं गया। इसमें बड़ा गोल्ड रहता है गाइस, उसे हम लोग टेक डाउन नहीं कर पाए और सारे माइनर हम लोग नीचे डाइवर्ट कर गए, जिससे हम लोग को थोड़ा सा नुकसान लग गया, नहीं तो फिर और भी मिल जाता। अगर ये हम लोग पूरा करने में कामयाब रहते ना तो भाई मतलब बहुत अच्छा वैल्यू मिल जाता। बस एक माइनर को हम लोग को इस डायरेक्शन से नीचे कर देना चाहिए था, वो हम लोग अगर स्टार्टिंग प्लानिंग कर लेते ना तो भाई यहाँ पे एक बहुत अच्छा वैल्यूज़ हम लोग को मिल गया रहता अभी तक। लेकिन it's okay, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कुछ ही बिल्डिंग्स बच गए थे, बट वैल्यूज़ ऑलमोस्ट 8115 का मिल गया था, जो कि बहुत अच्छा वैल्यू है गाइस। 8000 से ऊपर ला रहे हो ना, बहुत अच्छा वैल्यूज़ काउंट होता है। तो गाइज इस तरह से ना हम लोगों ने यहाँ पे अपना बेस्ट देते हुए आगे बढ़े, और एक्चुअली ये ट्रुप्स थोड़ा अच्छा है, मतलब दूसरे अगर ट्रुप्स की बात करें तो ऐसा नहीं है कि दूसरा ट्रुप्स वर्क नहीं करेगा, अच्छा वर्क करेगा गाइस, डेफिनेटली वर्क करेगा, बट इस ट्रुप में ना ज़्यादा आपको उतना दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है कहाँ से क्या छोड़े। नॉर्मल आपको बस दो तीन पॉइंट का ध्यान रखना होता है, एंटर करवा देना होता है, बाकी वैल्यूज़ आपको ऑटोमेटिक ला के देता है, ठीक है। और बाकी सारे ट्रुप्स में थोड़ा थोड़ा आपको सारे पॉइंट्स का ध्यान देते हुए अटैक करना पड़ता है, तो that's why मैं इस आर्मी को सबसे ज़्यादा प्रीफर करता हूँ। और अभी हम लोग के क्लैन में बेसिकली अगर मैं टॉप टू प्लेयर्स अजीत का अगर देखा जाए ना, तो ये बंदा भी यही कर रहा होगा। मतलब देखो सुपर माइनर ये भी कर रहा है, ओके, मतलब सारे के सारे जितने भी प्लेयर्स हैं ना भाई, मतलब लगभग वही करते हैं। रितेश का मैं देखता हूँ नंबर वन अटैक देखता हूँ भाई, ये भी मास माइनर कर रहा है। देखो सब वही कर रहे हैं अपने क्लैन में। मतलब अगर सारी चीज़ें मैक्स से कुछ अल्टरनेटिव ऑप्शन अगर आपको चूज़ करना है तो ये बेस्ट ऑफ बेस्ट ऑप्शन है। अगर आप लोग भी करना चाहते हो तो इस चीज़ को आप सबसे पहले मैक्स अगर ट्राई कर सकते हो, अभी कोई नफ वफ हो नहीं रहा है तो भाई आपको वैल्यू काफ़ी अच्छा मिलेगा। ओके तो क्लैशर्स इसी के साथ साथ हम लोग जो सेकेंड चैनल है ना, वहाँ मैं इन सारे अटैक्स जो हम लोग ने परफॉर्म किया टॉप सिक्स अटैक्स, इन छह अटैक्स के बारे में डिस्क्राइब में वीडियो बना करके डालूंगा। तो गाइज आप हम लोग सेकेंड चैनल R S clashes को सब्सक्राइब कर लेना। हम लोग मिलते रहेंगे इस तरह के और भी अमेजिंग clash of clan के वीडियोस के साथ। Bye clashers, have a good day, clash on.